వేల ఎకరాల భూమిని మన దగ్గర ఉంటే గుంజుకొని మా అవ్వ దగ్గర నుంచి గుంజుకో వంద కోట్లు సంపాదించుకున్నావు.
दोस्तों, जो आपने अभी रैली देखी, मूसलाधार बारिश के बीच एक नेता भाषण दे रहा है, एक जनसभा हो रही है, एक भाषण चल रहा है, जहां पर लाखों की संख्या में लोग पहुंचे हुए हैं इस नेता को सुनने के लिए। ये नेता बहुत ही ज्यादा करिश्माई है, जो लगातार बहुजन आंदोलन को बढ़ा रहा है। दोस्तों, यकीन मानिए, मैंने कभी इतनी ज्यादा भीड़ किसी की रैली में नहीं देखी, खासतौर से दक्षिण भारत में। दक्षिण भारत में ऐसा लगता है कि बहुजन आंदोलन उफान पर है। जो विरोधी दल हैं उनमें हड़कंप मचा हुआ है। पूरे तेलंगाना में इस रैली से भूचाल आया हुआ है। आप जरा रैली की तस्वीरों को देखिए, देखिए यहां पर कैसे मूसलाधार बारिश हो रही है। दोस्तों, जो नेता यहां पर भाषण दे रहे हैं उनका नाम है आर एस प्रवीण, जो बीएसपी के मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार हैं तेलंगाना में। आप जरा रैली पे गौर फरमाइए, यहां पर भाषण हो रहा है, मूसलाधार बारिश हो रही है और उसी बीच लोग भाषण सुन रहे हैं। कोई कुर्सी छोड़कर वहां जा नहीं रहा है, ना ही कोई कुर्सी खाली है। आप देख रहे हैं बारिश हो रही है, कोई नहीं जा रहा है। इसी बारिश के बीच लोग आर एस प्रवीण साहब का भाषण सुन रहे हैं और इससे दोस्तों पूरे देश में कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा भूचाल आ गया है कि एक बहुजन समाज पार्टी है, एक मायावती जी की पार्टी है, जिसका एक नेता है जो बहुत ज्यादा आजकल करिश्माई हो गया है, जो बहुजन आंदोलन को आगे बढ़ा रहा है। तो ये तेलंगाना में हो क्या रहा है, इस पर आज मैं बात करूंगा। दोस्तों, आपको पता है कि इसी साल चार राज्यों में विधानसभा का चुनाव भी होने वाला है, जिसमें से मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान और दक्षिण भारत का इलाका तेलंगाना। देखिए, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान में तो बसपा का अपना जनाधार है। खास तौर से इन राज्यों के लिए बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो कुमारी मायावती जी ने यह ऐलान किया है कि अब वो इन सरकारों में शामिल होंगी, यानी वो अब बाहर नहीं रहेंगी। अब मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में जब उनके विधायक जीत कर आएंगे तो वो सरकार में शामिल होंगी, क्योंकि ये जो जातिवादी पार्टियां हैं ये बहुजन समाज पार्टी के विधायकों को अपने पाले में ले आती थी। और इसी से आहत होकर बहन जी ने बहुत बड़ा फैसला लिया कि 2023 में जब उनके विधायक मध्य प्रदेश, राजस्थान में जीत कर आएंगे खासतौर से, तो यहां पर वो सरकार में शामिल हो जाएंगी, जिससे दलित, शोषित, पीड़ित अल्पसंख्यकों के खिलाफ जो अत्याचार हो रहा, अन्याय जो हो रहा है, उस पर लगाम लगाई जा सके। दोस्तों, सिर्फ मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान नहीं, तेलंगाना को लेकर बहन जी खासी एक्टिव हैं। और आपको बता दूं, इस नेता का आप भाषण यहां पर देख रहे हैं, वो बीएसपी अध्यक्ष हैं, तेलंगाना में बसपा के अध्यक्ष हैं आर एस प्रवीण।
RS Praveen पर बहुत ज्यादा विश्वास करती हैं बहन जी, और बहन जी ने इनको तेलंगाना में मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार घोषित कर दिया है। कहा है कि बसपा अगर तेलंगाना में जीत कर आती है तो मुख्यमंत्री होंगे RS Praveen साहब। आप देख रहे हैं कितना जोरदार यहां पर भाषण दे रहे हैं वो, और लोग भीग भीग कर वहां सुन रहे हैं। एक आग, एक करंट लोगों में पैदा कर दिया है RS Praveen साहब ने। अब बड़ा सवाल यह है कि RS Praveen साहब हैं कौन? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, RS Praveen साहब एक आईपीएस अफसर थे। इन्होंने अपनी नौकरी छोड़ दी है। 2021 में इन्होंने बसपा ज्वाइन की और तेलंगाना में लगातार बसपा को ये मजबूत करने का काम कर रहे हैं। खासतौर से कहा जा रहा है कि इनके 300 से ज्यादा शिक्षण संस्थान हैं जिसमें 2.5 लाख से ज्यादा छात्र पढ़ते हैं। गरीबी, अपमान, सामाजिक भेदभाव का इन्होंने बचपन से ही मुकाबला किया है। और आपको बता दूं, हार्वर्ड विश्वविद्यालय से इन्होंने पढ़ाई की है। 1995 में आईपीएस अफसर बने। एक चीज जो खास बनाती है RS Praveen साहब को, RS Praveen साहब को दलित शब्द से बहुत दिक्कत है। वैसे दलित को कॉन्स्टिट्यूशन में एससी कहते हैं, शेड्यूल कास्ट कहते हैं, लेकिन इन्होंने दलित शब्द की जगह पर एक और शब्द गढ़ा है, वो शब्द है स्वारो। आपको बता दूं कि स्वारो आंदोलन भी चला रहे हैं और लगातार बहुजनों को एकजुट करने की कोशिश कर रहे हैं। एक बहुजन जो आंदोलन चल रहा है यहां पर एक स्पार्क की तरह दिख रहा है। खासतौर से एससी का सशक्तिकरण कैसे हो, इसको लेकर भी स्वारो आंदोलन एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है, जिसको लीड कर रहे हैं तेलंगाना इकाई, तेलंगाना BSP के इकाई अध्यक्ष RS Praveen साहब। जिस तरीके से बहुजन आंदोलन को RS Praveen साहब धार दे रहे हैं और जिस तरीके से उनकी रैली में भीड़ आ रही है, उससे KCR की नींद उड़ी हुई है, तेलंगाना के मुख्यमंत्री की नींद उड़ गई है दोस्तों। और आपको बताऊं तो RS Praveen की काट के लिए KCR ने एक नई चाल चली। इससे पहले आपको याद होगा अखिलेश यादव ने KCR से मुलाकात की थी और हाल ही में chandrashekhar azad रावण ने भी KCR से मुलाकात की थी। अब कनेक्शन देखिए, chandrashekhar azad रावण और अखिलेश। अब आप जानते हैं कि जो इंडिया गठबंधन बना, जब 23 जून को बैठक हुई थी, पहली बैठक पटना में, तो इसके सूत्रधार नीतीश कुमार ने अखिलेश यादव को पटना बुलाया, बहन जी को नहीं बुलाया। वहीं से दिक्कत पैदा हुई। और आपको बताऊं तो अखिलेश आजकल नीतीश कुमार जी के करीबी बन गए हैं। आपने ये भी देखा कि chandrashekhar azad रावण ने पटना में जाकर नीतीश कुमार से भी मुलाकात की थी। अब आप कनेक्शन देख रहे हैं तो अखिलेश यादव और chandrashekhar azad रावण अगर KCR से मिल रहे हैं तो इसके मायने आप समझ सकते हैं।
దగ్గర నుంచి గుంజుకున్న వేల ఎకరాల భూమిని అని చెప్పి మా దగ్గర నుంచి గుంజుకొని.
जिस तरीके से बहुजन आंदोलन को आरएस प्रवीण आगे बढ़ा रहे हैं, जिस तरीके से बहन जी ने उनके सर पर अपना हाथ रखा है, वो फूले नहीं समा रहे हैं। उनको ऐसे लगता है जैसे उनका कोई अभिभावक उनके साथ हो और उसी मोटिवेशन के साथ वो लगातार आगे बढ़ रहे हैं। इस बीच KCR की पार्टी में भूचाल आया हुआ है, पूरे तेलंगाना में चर्चा हो रही है और KCR से भी आगे निकल चुके हैं लोकप्रियता में आरएस प्रवीण साहब। अब बड़ा सवाल यह है कि chandrashekhar azad रावण ने KCR से मुलाकात क्यों की? चर्चा बहुत सारी है, बहुत सारे लोग इसके अलग-अलग मायने निकाल रहे हैं, लेकिन जो खास बात यह है, मैंने आपको बताया कि KCR RS प्रवीण साहब का काट चाहते हैं कि ऐसा कोई नेता मिले जिससे बहुजनों का वोट कहीं ना कहीं बंट जाए। तो लोग इसको अलग-अलग तरीके से एक्सप्लेन कर रहे हैं। तो जब तेलंगाना में बसपा खुद को मजबूत कर रही है, उस समय अगर बहुजनों की लड़ाई लड़ने वाले, बहुजनों की लड़ाई लड़ने की बात करने वाले chandrashekhar azad RS प्रवीण से ना मिलकर KCR से मिलेंगे, मिल रहे हैं, तो जाहिर तौर पर मैसेज गलत जाएगा, क्योंकि उनके भी अपने फॉलोअर्स हैं। मैं नहीं कह रहा हूं कि chandrashekhar azad तेलंगाना में जाकर BSP का जो जनाधार है उसमें प्रभाव डालेंगे, लेकिन एक मैसेज तो जाएगा कि BSP और आजाद समाज पार्टी, भीम आर्मी, ये सब एक ही परिवार के हैं, भले आज अलग-अलग हैं। तो लोग सवाल खड़े कर रहे हैं, जब एक नेता RS प्रवीण साहब जैसा एक नेता, एक मायावती जी का शिष्य कह लीजिए, जो उनका फॉलोवर है और उनका मुरीद हो चुका है, बहुजन समाज के लिए कुछ करना चाह रहा है, तेलंगाना की दशा और दिशा बदलने का मादा रखता है, जिसने अपनी लाखों की नौकरी कुर्बान कर दी, जाहिर तौर पर वो समाज सेवा के लिए राजनीति में आया है। दोस्तों, तेलंगाना वही प्रदेश है जहां पर हाल ही में एक घटना भी सामने आई थी कि सामाजिक विज्ञान की 10वीं कक्षा में जो प्रियम्बल होता है ना, प्रियम्बल लिखा होता है बुक में, उसमें प्रस्तावना में छेड़छाड़ किया गया था। सेकुलर और सोशलिस्ट शब्द को हटा दिया गया था। और कई बार, कई बार जो KCR साहब है ना, वो संविधान बदलने की बात कर चुके हैं। तो दोस्तों, इस बीच अगर chandrashekhar azad गए KCR से मिलने, तो जाहिर तौर पर सवाल खड़े होंगे। और chandrashekhar azad का इस समय, इस टाइम पर मिलना भी कहीं ना कहीं इसमें एक गलत मैसेज भी लोगों में जा रहा है कि लोग सवाल कर रहे हैं chandrashekhar azad जी आप क्यों वहां पर गए। खैर, आपको बताऊं तो तेलंगाना की जो स्थिति है, तेलंगाना में कुल 119 विधानसभा सीटें हैं, बहुमत के लिए चाहिए 60 सीटें। इसके अलावा दोस्तों, तेलंगाना में 18 सीटें अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित की गई हैं। जाहिर तौर पर यहां पर, आ, दलितों के उत्थान के लिए कोशिश लगातार की जा रही है।
स्वारो आंदोलन चल रहा है। मैंने कहा दलित शब्द का इस्तेमाल करने से परहेज करते हैं RS Praveen साहब, स्वारो आंदोलन चला रहे हैं, एससी समुदाय के सशक्तिकरण की बात कर रहे हैं। तो दोस्तों इस वीडियो से पूरे देश में खास तौर से जो आप वीडियो देख रहे हैं ना, इस वीडियो से टेंशन में है KCR, नींद उड़ गई है, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि मुख्यमंत्री बन जाएंगे। और आपको बता दूं, जब मायावती जी हैदराबाद आई थी तो उन्होंने दावा किया था कि हर हाल में बसपा तेलंगाना में सरकार बनाएगी, और इसीलिए इसीलिए KCR डरे हुए हैं। कभी अखिलेश जाते हैं, कभी chandrashekhar azad रावण जाते हैं। मैं तो chandrashekhar azad रावण से एक ही बात कहूंगा, चंद्रशेखर भाई आप समझदार हैं, आप एक तरफ तो बहन जी की तारीफ करते हैं, दूसरी तरफ अगर आप ये भी करेंगे, KCR की तारीफ करेंगे, तो जाहिर तौर पर सवाल तो खड़े होंगे ना, और इस सवाल का जवाब देना भी चाहिए कि इस टाइम पर, ऐसे क्रूशियल टाइम पर क्यों मुलाकात की। तो कुल मिलाकर जो RS Praveen साहब हैं काफी मजबूत हो गए हैं और लग रहा है कि तेलंगाना में इस बार बसपा कमाल कर जाएगी। बहरहाल दोस्तों, इस वीडियो में फिलहाल के लिए बस इतना ही। मैं चाहता हूं इस वीडियो को आप लोग ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए, सिर्फ इतनी विनती है, शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकन की घंटी दबाना मत भूलिए, जिससे हर वीडियो अपलोड होने के बाद आप तक जरूर पहुंचे। वीडियो को खूब शेयर करिए, जन जन तक पहुंचाइए, जिससे बहुजन समाज जागरूक हो। जय भीम, जय भारत, जय संविधान।